आपने बीमा जाना, उसकी विशेषताएँ जानी और साथ ही बीमा के प्रकार और कौन सी कंपनियाँ इन बीमा में इंगेज हैं इस प्रकार की बीमाओं में, और बीमा के सिद्धांतों को भी समझा। अब बीमा के बारे में जब इतनी जानकारी ले ली है, तब आइए एक छोटे से टॉपिक की और चर्चा करते हैं कि बीमा क्यों आवश्यक है या बीमा से होने वाले लाभ क्या हैं या इनका महत्व क्या है। व्हाट आर द इम्पोर्टेंस और एडवांटेजेस ऑफ इंश्योरेंस। ठीक है, अब अगर हम इनके महत्व की बात करें तो बच्चों जो इंश्योरेंस है वो विभिन्न जो एरिया है, क्षेत्र है, विभिन्न क्षेत्रों में मदद करती है। मनुष्य, जैसे कि आप पहले ही जान चुके हैं कि जो मनुष्य का जीवन है उसमें कई समस्याएँ हैं, कब क्या हो जाए पता नहीं। इसके अलावा भी कई अनिश्चितताओं से बचने और कई प्रकार की हानियों से बचने में ये जो बीमा है वो हमारी मदद करती है। कुछ बिंदुओं के माध्यम से हम बीमा से होने वाले लाभों को समझते हैं। पहला बिंदु जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, पहला बिंदु कहता है सुरक्षा प्रदान करना, प्रोवाइडिंग प्रोटेक्शन। अभी तक हमने जितने भी उदाहरण देखे, चाहे हमने मनुष्य के मृत्यु के पश्चात जो है उसके परिवार को बीमा की राशि मिलना, है ना, या किसी व्यक्ति के वस्तु की हानि के बाद उसको वापस बीमा की राशि मिलना, ये जो सारी उदाहरण हैं, ये जो सारे उदाहरण हैं वो सुरक्षा प्रदान करने के अंतर्गत ही आते हैं, यानी प्रोवाइडिंग प्रोटेक्शन इसके अंतर्गत ही आते हैं। कुल मिला के हम यह कह सकते हैं कि बीमा जो है उसका मुख्य आधार जो होता है सुरक्षा होता है और विनियोग भी होता है, लेकिन हम अभी सुरक्षा की बात कर रहे हैं तो बीमा जो है वो सुरक्षा के तौर पर या सुरक्षा के तत्व को भी लेकर चलता है, जिससे यह क्या करता है कि बीमाधारी के परिवार वालों को या स्वयं बीमाधारी को भी यह मदद करता है कि जो उसको हानियाँ हो रही हैं उससे वह उबर पाए। तो इसे हमने पहले लाभ को जाना। दूसरा लाभ कहता है विनियोग तत्व, जो कि इसका दूसरा उद्देश्य भी है। जैसे कि विभिन्न उदाहरणों के माध्यम से मैंने समझाया कि अगर व्यक्ति की मृत्यु नहीं होती with in the given duration या जो समयावधि निश्चित की गई है बीमा के लिए, उसमें अगर उसकी किसी प्रकार की हानि नहीं होती या मृत्यु नहीं होती है, तो बीमा के मैच्योरिटी के बाद जो मैच्योर फंड है, ठीक है, और साथ में बोनस जो कि उस प्रीमियम के द्वारा ब्याज तय हुआ था, उसे हम बोनस कहेंगे, वो दोनों ही अमाउंट उसको बीमा कंपनी के द्वारा वापस मिल जाता है। तो यह जो बीमा होता है, सुरक्षा के साथ-साथ एक अच्छा विनियोगी तत्व भी माना जा सकता है। क्योंकि बच्चों अगर हम ऐसे देखें तो ये छोटी-छोटे अमाउंट हैं, हम एज अ प्रीमियम पे करते हैं ताकि हमारा इंश्योरेंस जो है वॉइड या नल घोषित ना हो जाए, या हमारा इंश्योरेंस या हमारा जो बीमा है कह सकते हैं वो रद्द ना हो जाए। उसके लिए क्या करता है व्यक्ति, इन छोटे-छोटे राशि जो प्रीमियम के रूप में देगा वो ऐसे ही जमा नहीं करता। जब वो बीमा कराता है तो अपने खर्चों में से उन प्रीमियम की राशि को अलग करता है और देता है ताकि उसका यह बीमा जो है रद्द ना हो जाए। तो इस तरीके से वो अपने धन का विनियोग भी करता है, अपनी पूंजी का विनियोग भी करता कह सकते हैं। जो तीसरा बिंदु कह रहा है, तीसरा लाभ है जोखिम का वितरण यानी डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिस्क। इसमें क्या मैंने एक उदाहरण बताया था आपको कि कई व्यक्ति जो हैं एक इंश्योरेंस कंपनी के भाग होते हैं जो उस इंश्योरेंस कंपनी से बीमा कराते हैं। तब उनके माध्यम से जो प्रीमियम वो पे करते हैं उससे क्या होता है, एक अच्छे खासे कोष का निर्माण होता है। अब ये जो कोष का निर्माण होता है इस वजह से क्या होता है, जो जोखिम होता है वो एक व्यक्ति से हटकर बहुत सारे व्यक्तियों में डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। ठीक है, अब ये बीमा कंपनी क्या करती है, जहाँ पर भी फंड की ज़रूरत होती है कि उनको लगता है कि बीमाधारी को हमें फंड देना है, तो उन कोषों से वह फंड निकालकर वो क्या करती है, वह उस बीमाधारी को देती है। तो इससे भी जोखिम के वितरण वाले लाभ को हम समझ सकते हैं। चौथा बिंदु कहता है ऋण सुविधा यानी लोन फैसिलिटी। लोन फैसिलिटी क्या होगा, जब किसी व्यक्ति का बीमा होता है तो बैंक हो चाहे और कोई व्यक्ति अगर उसे ऋण देना चाह रहा हो तो वह उस पर क्या करता है, ट्रस्ट करता है कि नहीं, अगर इसे कुछ हो भी जाता है तो अगर हम इसे बड़ी मात्रा में ऋण देंगे या बहुत बड़ी पूंजी ऋण के माध्यम से भी देंगे तो इसके मृत्यु के पश्चात या हम बीमा कंपनी से इसके एवज में क्या कर सकते हैं, अपने ऋण की वापसी ले सकते हैं या अपने पूंजी को वापस ले सकते हैं। तो इस जो ऋण के माध्यम से, इस बीमा के माध्यम से ऋण मिलना भी आसान हो जाता है, ऋण की सुविधा भी आसान हो जाती है। जैसे कि बैंकिंग में हमने जाना कि ज़मानत के तौर पर व्यक्ति क्या करते हैं, अपना इंश्योरेंस भी बैंक के पास रखते हैं ताकि वो बैंक से ऋण ले सके। इसकी चर्चा हमने बैंकिंग में की थी। तो इस पॉइंट से हम ऋण सुविधा को समझ सकते हैं। पांचवा बिंदु कहता है बचत को प्रोत्साहन देना, यानी एनकरेजमेंट ऑफ सेविंग्स। जैसे कि मैंने बताया कि व्यक्ति जो है अपने डे टू डे लाइफ में जो है अमाउंट या रकम या राशि को अगर बचत नहीं कर पाता, तो अगर इस तरह का बीमा कराता है तो वो क्या करता है, अपने रोज़मर्रे के खर्चे में से उस प्रीमियम को या उस प्रीमियम की राशि को बचा कर रखता है। क्यों? क्योंकि जो किया गया बीमा है वो रद्द ना हो जाए राशि समय पर जमा न होने के कारण। तो इस वजह से क्या होता है, जो बीमा है वो बचत को भी प्रोत्साहन देता है, व्यक्तियों में बचत की भावना को भी क्या करता है, प्रोत्साहित करता है, सेविंग्स को भी एनकरेज करता है। अगला लाभ कहता है देश के आर्थिक विकास में सहयोग, helpful in economic development of country. कैसे होगी आप? अब जो बीमा आप देख रहे हैं, बीमा कंपनियां, इंश्योरेंस कंपनीज, ये क्या करती हैं आजकल, जैसे कि आप देख रहे हैं कोविड काल में अगर आप उदाहरण लें तो वैसे भी इनका क्षेत्र धीरे-धीरे बढ़ रहा था, लेकिन अब कोविड काल में अगर आप देखें तो ये जो कंपनियां हैं और बड़ी मात्रा में अपना पैर पसार रही हैं और आगे बढ़ रही हैं। मतलब यहाँ पे जो लोग जुड़ रहे हैं और ज़्यादा मात्रा में जुड़ते चले जा रहे हैं, जिससे क्या हुआ, उनका जो कोष है वो बड़ा होते जा रहा है। कोष बड़ा होने का मतलब क्या है, जो उनके पास फंड है वो बहुत ज़्यादा मात्रा में होता है। जैसे कि जिनसे प्रीमियम लेते हैं, प्रीमियम जब लेते हैं उन्हीं को जब वो इकट्ठा करते हैं विभिन्न व्यक्तियों से, तो उनका कोष का निर्माण होता है। अब चूँकि बहुत ज़्यादा मात्रा में व्यक्ति जुड़ गए हैं तो उनका कोष बहुत बड़ा हो गया है। अब इन्हीं कोषों के माध्यम से वो क्या करते हैं, उद्योगों में पैसा लगाते हैं, औद्योगिक निर्माण करते हैं। और जब औद्योगिक निर्माण होगा, औद्योगिक विकास विस्तार होगा, तो इससे किसको फ़ायदा होगा, इससे देश की आर्थिक स्थिति सुधरेगी, क्योंकि औद्योगिक विकास से ही देश की आर्थिक जो डेवलपमेंट है या इकोनॉमिक डेवलपमेंट है वो पॉसिबल है आज के लाइफ में। आगे बढ़ते हैं, अगले लाभ को देखते हैं। अगला लाभ कहता है अधिक रोजगार, मोर एम्प्लॉयमेंट। आपने जैसे देखा है कि डिफरेंट इंश्योरेंस कंपनी या विभिन्न इंश्योरेंस कंपनी में बहुत सारे लोग अलग-अलग लेवल पर काम करते हैं।
ठीक है, कोई ब्रांच मैनेजर होता है, कोई एजेंट होता है, कोई एरिया मैनेजर होता है, ऐसे बहुत सारे डिविजन्स क्रिएट किए गए हैं हर कंपनी में और हर उस कंपनी के हर डिफरेंट ब्रांच में, ताकि बहुत सारे लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिल सके। अब जब लोगों को रोज़गार मिलेगा तो रोज़गार मिलने से क्या होगा, वो आर्थिक अर्जन करना शुरू करेंगे और उनके जो जीवन जीने का स्तर है वो भी ऊपर आएगा, वो ग्रोथ करेंगे और उनके जीवन जीने का स्तर भी सुधरेगा, साथ ही साथ वह आगे बढ़ेंगे। किसी देश का व्यक्ति अगर उसको रोज़गार मिलता है, उसके जीवन जीने का स्तर ऊपर आता है, वो आगे बढ़ता है, तो इससे फ़ायदा किसको है? देश की आर्थिक व्यवस्था को ही इससे फ़ायदा मिलता है और साथ ही साथ उस व्यक्ति को भी। अगला लाभ जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं वो है आयकर से छूट। ये भी एक बहुत अच्छा जो एडवांटेज है कि जब भी इंश्योरेंस पॉलिसी लिया जाता है तो इससे क्या होता है, टैक्स पर रिबेट मिलता है या आयकर से छूट मिलती है कुछ मात्रा में, जितना आ, उस बीमा के लिए अंश डिसाइड किया गया हो गवर्नमेंट के पॉलिसी के अंदर, उतना रिबेट उस बीमा के अंदर उस व्यक्ति को दिया जाएगा। अंतिम लाभ हम देख रहे हैं जिसे हम कहते हैं सामाजिक बीमा की योजनाएं, सोशल इंश्योरेंस स्कीम। इसके अंतर्गत ऐसी बहुत सारी स्कीम्स आ सकती हैं जो व्यक्तियों को क्या करती हैं, आगे इन फ्यूचर के लिए क्या कर सकती हैं, हेल्पफुल हो सकती हैं। जैसे कि चाइल्ड प्लान हुआ, पेंशन प्लान हुआ, ये सारी स्कीम्स हैं। और ये और रोज़गार के लिए जब बीमा कराया जाता है तो ये सारी जो स्कीमें होती हैं वो जो होती हैं सामाजिक बीमा की योजनाएं कहलाती हैं। अगर हम पेंशन प्लान को ही समझें तो इसमें क्या होता है कि इसमें जो बीमा होता है वो लॉन्ग टर्म के लिए होता है, जब तक व्यक्ति क्या होता है पेंशन के लायक नहीं होता या रिटायर नहीं हो जाता। अब वो पूरे जीवन पर्यंत बीमा का जो अनुबंध तय हुआ है उसके अनुसार वो प्रीमियम भरते जाता है। अब जब वो ड्यूरेशन ख़त्म हो गया, जितना दिन उसको पेमेंट करना था प्रीमियम, अब वो ड्यूरेशन ख़त्म हो गया तो वृद्धावस्था में क्या होगा, वृद्धावस्था में आने के बाद जो बीमा कंपनी है वो हर महीने या हर त्रैमासिक या हर छमासिक तौर पर उसको कुछ रकम एज ए पेंशन देगी ताकि वह अपने कुछ खर्चों का वहन कर सके। यानी जैसे दवाई के हुए, खाने पीने के लिए हुए, तो जितना अमाउंट या जितनी रकम उस कॉन्ट्रैक्ट में तय की गई होगी एज ए पेंशन प्लान जब वो बीमा इंश्योरेंस कराता है व्यक्ति, तब वो अमाउंट निर्धारित ड्यूरेशन के लिए, जिस ड्यूरेशन में उसको रकम दी जाएगी उस ड्यूरेशन के अनुसार उस व्यक्ति को उसकी वृद्धावस्था में दी जाएगी। लेकिन इसके लिए ज़रूरी क्या है कि उस व्यक्ति ने वह प्लान लेना ज़रूरी है, साथ ही साथ उस प्लान में जितनी भी प्रीमियम्स उसको पे करने हैं, जब तक पे करने हैं, वो सारे प्रीमियम बराबर समय पर पे करें। तो इस तरीके से आपने जो है बीमा की आवश्यकता क्यों है या उससे होने वाले लाभों को जाना। आइए अब हम आगे बढ़ते हैं और जीवन बीमा को समझने की कोशिश करते हैं। जीवन बीमा, जैसे कि आप अभी तक जानते आए हैं कि जो मनुष्य का जीवन है उसमें बहुत सारी अनिश्चितताएं हैं। इन्हीं अनिश्चितताओं से हम कह सकते हैं दूर होने के लिए या इनकी हानियों से बचने के लिए या इनकी हानियों को कुछ कम करने के लिए, क्योंकि इनकी हानियों से बचा तो नहीं जा सकता, तो इनकी हानियों को कुछ कम करने के लिए जीवन बीमा का उद्गम हुआ। जीवन बीमा जो होती है वह एक सुरक्षा के दृष्टिकोण से भी कार्य करती है और एक विनियोग की तरह भी कार्य करती है। जैसे कि अभी तक हम चर्चा कर रहे हैं कि जीवन बीमा है क्या, सबसे बड़ी बात यही है। हमने अपने चर्चा के दौरान ये अभी तक जाना है कि जीवन बीमा का अगर अर्थ समझें तो इसके अंतर्गत हम यह जान सकते हैं कि यदि कोई व्यक्ति बीमा कराता है, अब जो बीमा कराने वाला व्यक्ति है वो कौन हुआ? बीमाधारी। और जो बीमा करवा रहा है वो कौन हुआ? बीमा करता। तो जो अगर बीमाधारी है, बीमाकर्ता से अगर अपना बीमा करवाता है तो उसके लिए वह क्या होता है, उन दोनों के मध्य एक अनुबंध तैयार होता है, जिसके अंतर्गत क्या तय किया जाता है कि एक मुश्त रकम या वह व्यक्ति क्या करेगा, कुछ प्रीमियम्स को उस बीमा के अंतर्गत पे करेगा और जितने दिनों के लिए या जिस ड्यूरेशन तक के लिए ये बीमा पॉलिसी उसने ले रखी है, यानी बीमाधारी ने, उस ड्यूरेशन के अंदर अगर उस व्यक्ति का किसी भी कारण से देहांत हो जाता है या उसकी मृत्यु हो जाती है तो उसके मृत्यु के पश्चात क्या होगा, जो उसके परिवार वाले हैं उसके परिवार वालों को उसकी बीमा की जो राशि है वो प्रदान की जाएगी। और अगर वह जीवित रहता है जब तक बीमा चल रहा है, उसकी मृत्यु नहीं होती है, अर्थात बीमा मैच्योर हो चुका है, तो उस सिचुएशन में क्या होगा कि उसको मैच्योर फंड के साथ-साथ उसका बोनस भी उस बीमाधारी को दे दिया जाएगा।
तो जीवन बीमा को एक अच्छे से स्टेटमेंट से हम इस तरीके से समझ सकते हैं, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि जीवन बीमा में सुरक्षा एवं विनियोग दोनों तत्व विद्यमान हैं। सुरक्षा कैसे विद्यमान है? कि व्यक्ति के मृत्यु के बाद उसके पीछे उसके परिवार का आर्थिक रूप से हनन होने से बचाने के लिए आर्थिक सुरक्षा कौन प्रदान करेगा? बीमा कंपनी, जो कि उस बीमाधारी की मृत्यु के बाद क्या करेगी? बीमे की रकम को उस बीमाधारी के परिवार वालों को सौंप देगी। और अगर विनियोग की बात करें तो ये दूसरा तत्व किस तरह विद्यमान रहता है? दूसरा तत्व इस तरह विद्यमान रहता है कि बीमे की जो तय की गई समय है या बीमा का जो तय किया गया समय है, उस दौरान अगर उस व्यक्ति की मृत्यु नहीं होती है तो उसने जो रकम जमा की है और बीमा की जो रकम है वो उसे मिल जाएगी। मतलब मैच्योर फंड और साथ ही साथ बोनस उसको दे दिया जाएगा। तो यह जो है बीमा एक विनियोग तत्व भी माना जा सकता है। तो बच्चों, इस तरीके से हमने क्या किया, जीवन बीमा को समझा और उसके अर्थ को जाना। आइए कुछ परिभाषाओं के माध्यम से जीवन बीमा को और अच्छे तरीके से जानने और समझने की कोशिश करते हैं। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, जीवन बीमा अधिनियम धारा 12 के अनुसार जीवन बीमा व्यवसाय से अर्थ उस व्यवसाय है जिसके अंतर्गत मानव जीवन का बीमा किया जाता है। दूसरी जो आप परिभाषा देख रहे हैं वो सर जे एच मैगी के अनुसार है। उनके अनुसार जीवन बीमा अनुबंध ऐसा ठहराव है जिसमें बीमाकर्ता बीमाधारी को एक निश्चित धनराशि निश्चित अवधि के बाद अथवा उसकी मृत्यु पर उनके लाभार्थी को देने का वचन देता है। तो अगर हम इन दो परिभाषाओं से निष्कर्ष निकालें तो इसका निष्कर्ष इतना ही सिंपल है कि जीवन बीमा जो होता है वह मानव के जीवन का बीमा किया जाता है उसके अंतर्गत, और साथ ही साथ इस बीमे में क्या किया जाता है कि इसमें यह तय किया जाता है कि बीमाधारी है, अगर वह बीमे का जो समय तय हुआ है अगर तब तक जीवित रहता है तो उसे मैच्योरिटी फंड और बोनस दे दिया जाएगा। और इन केस अगर उस दौरान, मतलब जो ड्यूरेशन के लिए उसने बीमा लिया है उस दौरान वो क्या करता है, अगर उसकी मृत्यु हो जाती है तो जो बीमा की रकम है वो उसके परिवार वालों को सौंप दी जाएगी। लेकिन जीवन बीमा में क्या होता है कि इस बीमा को लेने के बाद या किसी भी बीमा को लेने के बाद उस बीमाधारी को बराबर समय से उस तय किए गए रकम, जिसे हम प्रीमियम कहते हैं, उसे बीमा कंपनियों को देना पड़ता है, वो भी समय समय पर।
तो बच्चों, इस तरीके से जीवन बीमा के कॉन्सेप्ट को आपने जाना और उसकी परिभाषाओं को जाना।